नमस्कार, मेरा नाम प्रणय है और मेरा आप सभी से सवाल यह है कि आजकल सोशल मीडिया पर एक नई चीज़ बहुत चल रही है, वो है verified PNL, courses, scams. So इन सारी बातों पर आपका क्या टेक है?
देखिए, अब वेरीफाइड पीएनएल तो भाई एक ठीक चीज़ है। आज मुझे अपना पीएनएल दिखाना है क्योंकि ये इतनी सारी चीज़ें हो चुकी हैं, तो आप कैसे यकीन करेंगे कि भाई मैं सही बोल रहा हूँ या नहीं? भाई मैंने आपको एक पेपर दिखा दिया या एक स्क्रीनशॉट दिखा दिया, तो अगर वेरीफाइड है तो at least you can trust on it, तो ये तो सही चीज़ है। अब स्कैम क्या चल रहे हैं कि हम आप हमारे साथ जुड़िए, हम आपका पैसा मल्टीप्लाई कर देंगे, आप हमारी कोर्स को लीजिए, आप 500 गुना कमा पाएंगे, या आप हमारा कोई टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, टिप्स ले लीजिए, सीख लीजिए। वो सब स्कैम है, उससे आप लोग जितना दूर रहें वो बेटर है। क्योंकि टिप्स का सच क्या है मैं आपको वो भी बताता हूँ कि टिप्स वाले 500 लोगों को अगर टिप्स दे रहे हैं तो उसमें 250 लोगों को कह रहे हैं बाय करिए, 250 को कह रहे हैं सेल करिए। एक ही प्रोडक्ट, मान लीजिए बैंक निफ्टी है, तो इन 250 को बोलेंगे भैया आप बाय कर लो, इनको बोल देंगे सेल कर लो, तो एक ट्रेड तो मेरा सही जाने वाला है। तो ये 250 लोग मेरे कस्टमर बन गए, और ये 250 को मैं एक दो बार और टिप्स दूंगा तो उसमें कोई सही चली जाएगी। तो टिप्स का तो धंधा ऐसे चलता है। और टिप्स एक मतलब छोटा मोटा बिजनेस नहीं है। अभी आज से एक डेढ़ साल पहले जी बिजनेस ने कोई एक मुहिम चलाई थी, दो दो सौ पाँच पाँच सौ करोड़ रुपए पकड़े गए हैं इंदौर और गुजरात में जो लोग टिप्स चला रहे थे। इतना बड़ा वॉल्यूम है टिप्स का, क्योंकि हमें लगता है पाँच हज़ार ही तो ले रहा है, लेकिन वो पाँच हज़ार कितने लाखों लोग ले रहे हैं, क्योंकि करोड़ों लोग नुकसान में हैं। तो ये तो स्कैम है, इससे तो बचना चाहिए। टिप्स वाले को अगर खुद ही कमाना आता तो वो खुद ही कमा लेता, वो टिप्स नहीं दे रहा होता, ऐसा मेरा मानना है। तीसरा आपने क्या सवाल पूछा जी? टिप्स का और कोर्सेज का। कोर्सेज देखिए, अगर कोई जेन्युइन है आप उसका रिव्यूज देखिए, अगर आपको लगता है कि वो जेन्युइनली सिखा रहा है और अच्छा सिखा रहा है, क्योंकि मैंने भी बहुत लोगों से सीखा है, हम सब ने एक कहीं ना कहीं से सीखा है, बहुत सारी वेबसाइट से सीखा है, बहुत सारे यूट्यूब से सीखा है। अगर रिव्यूज अच्छे हैं, लोगों का फीडबैक अच्छा है, और if someone is able to add some value to your knowledge, मतलब ट्रेडिंग, तो सीखने में कोई बुराई नहीं है। लेकिन फिर वो देखना चाहिए कि कितने पैसे लेके वो मुझे कितनी वैल्यू डिलीवर कर रहा है। ऐसे नहीं कि ब्लाइंडली आप किसी का भी कोर्स ले लें या किसी से भी सीखने पहुंच जाएं। या आजकल हम खुद ही देखते हैं, हम लोग ही दंग रह जाते हैं कि एक आदमी सिखा रहा है, वो दस दस हज़ार लोग बैठे हैं सीखने के लिए, या पाँच हज़ार लोग बैठे हैं, तो ऐसा लगता है कि वो सिखा नहीं रहा, कोई कथा चल रही है।
तो आप लोग थोड़ा सा उसका एक ड्यू डिलिजेंस कर लें और सीखना। देखिए फिर वही हम लोग बार बार उसी चीज़ पे स्ट्रेस दे रहे हैं कि सीखना तो ज़रूरी है ही है, बगैर सीखे तो ट्रेड ही नहीं करना। अभी कैसा है ये ट्रेडिंग की जर्नी कैसी है कि हम सबको 500 किलोमीटर चलना है, कोई पैदल चल रहा है, कोई स्कूटर से चल रहा है, कोई कार से चल रहा है, किसी ने फ्लाइट ले ली, लेकिन चलना सबको है। तो शुरू के इनिशियल 2-3 साल तो लॉस लेके, धक्के खा के, सीख के, करके, अपनी गलतियों से सीख के चलना तो वहां तक पहुंचना है जब तक प्रॉफिटेबल नहीं होना। कुछ लोग हैं जो पचास हजार से 10 लाख भी बना लेते हैं, लेकिन वो कुछ हैं, वो सारे नहीं हो सकते। तो सीखिए और करिए, जरूर कामयाब होंगे, क्योंकि कामयाब भी 5-6% लोग तो हो रहे हैं ना, तो जो हो रहे हैं वो भी तो सीख के ही वहां तक पहुंचे हैं, तो आप भी पहुंच सकते हैं।
I think जहाँ तक बात रही सोशल मीडिया की, सोशल मीडिया पे take everything with a pinch of salt. ये एक लाइफ में रूल बना लो, क्योंकि सोशल मीडिया की इन्वॉल्वमेंट हमारी लाइफ में बढ़नी है, ये कम नहीं होगी। सो, जो भी आप देख रहे हो, specially with the coming of AI and all that, हर चीज़ फेक हो सकती है और ट्रेडिंग रिलेटेड चीज़ें तो यार स्क्रीनशॉट्स वगैरह सब आराम से फेक करे जा सकते हैं। So verified PNL is a good thing, at least थोड़ी सी एक ऑथेंटिसिटी आती है कि सामने वाला जो बात बोल रहा है, जो क्लेम कर रहा है, वो सच भी है या नहीं है। तो I think it's a good step. जहां तक बात रही टिप्स की, मेरा मानना है जितना दूर रहो टिप्स से उतना बढ़िया है, क्योंकि टिप्स आपको पैसे बना के दे ही नहीं सकती। एक टिप में बनेंगे, दूसरे में जाएंगे, बराबर हो जाएगा या नेट लॉस में आओगे, कोई फायदा नहीं है, टाइम वेस्ट है। होता यह है कि कोई भी आपको अगर टिप दे रहा है तो आपको बस ये होता है कि यार कहीं इसके पैसे ना बन जाए और मैं रह जाऊं पीछे। इंसान टिप पे ट्रेड इसीलिए करता है कि सामने वाला कह रहा है यार मैंने तो ना ये शेयर ले लिया है और ये बढ़ने वाला है, तो अन-, मन, मन में आता है कि यार कहीं मैं ना पीछे रह जाऊं, कहीं मेरे ना पैसे बने। तो आप टिप पे ट्रेड जरूर लेते हो, लेकिन नेट में पैसे आपके नहीं बन सकते हैं। एंड, uh, तीसरी चीज़ आपने जो कोर्सेज के रिलेटेड पूछी, my fundamental point of view, जब भी आप किसी का कोर्स ले रहे हो आप ये देखो क्या ये खुद ट्रेड करता है या नहीं। बहुत सीधी सी बात है। अगर वो सिर्फ बातें कर रहा है तो यार वो थ्योरी पढ़ा रहा है, कोई भी थ्योरी पढ़ा सकता है, क्या है उसमें? मतलब किताब लेके उसमें से नोट्स बना के फैंसी वे में प्रेजेंट करके पढ़ाना is not difficult, कोई भी बातें कर सकता है। लेकिन जो एक्चुअली में उस चीज़ को अप्लाई कर रहा है, उस पर ट्रेड कर रहा है, जो उस पर पैसे बना रहा है, फायदा उसी से है सीखने का। सो कोर्सेज लेना बुरी बात नहीं है, because आपका लर्निंग कर्व कट हो जाता है। कुछ चीज़ें जो आपको शायद सालों बाद समझ आए वो आपको कोई अपने एक्सपीरियंस से बता रहा है, लेकिन उसके पास एक्सपीरियंस होना भी तो चाहिए, सिर्फ बुकिश एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए। So my point is, more than the price that the person is asking for, क्या वो अपने एक्सपीरियंस से आपको सिखा रहा है या नहीं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
सेकेंडली मैं थोड़ा सा यहाँ एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा कि आपने कोर्स तो चलिए किसी का ले लीजिए, लेकिन क्या उसके पास इतनी नॉलेज है कि वो 100% डिलीवर कर पाए?
क्योंकि मैंने भी एक दो लोगों का कोर्स लिया है जब मैं लॉस मेकिंग ट्रेडर था, ये बात है 2018 और उससे पहले की। तो मैं किसी के पास गया सीखने, बोलने, मतलब करने, तो मैंने ऐसे ही उन दिनों किताब पढ़ता था मैं या देखता था, तो मैंने ऐसे ही जैसे इन्होंने बताया, तो मैंने उनसे ऑप्शन ग्रीक पूछ ली, तो मैंने पूछ लिया भाई वेगा क्या होता है, तो बोले इसका कोई काम नहीं है, हम देखते ही नहीं है, तो ये वेगा होता है। तो आप पहले ये भी देख लो कि अगला आदमी किस लेवल की नॉलेज को कंटेन कर रहा है और उससे हमारे को क्या वैल्यू मिलने वाली है। क्योंकि दो हजार रुपये भी मेरे ख्याल से खर्च करने से पहले हमें ये देखना चाहिए कि क्या हमें उसके अगेंस्ट मिलने वाला है। दूसरा, इन्होंने जो बात कही, एक मैंने अभी बहुत अच्छी लाइन किसी से सुनी थी कि सोशल मीडिया के ऊपर it is not television, it's tell a vision. अब आप जैसे देखते हो सर्फ का ऐड आता है, वो बिल्कुल वाइट हो जाती है, आप पचास बार धो लो, अगर आपका कपड़ा वाइट हो जाए उतना तो। So sometimes it is symbolic also, so you should not trust it hundred percent. Pinch of a salt लीजिए, समझिए और अपने आप को इतना सक्षम बनाइए कि हाँ भाई मैं भी उस लेवल तक पहुंच सकता हूं। और मुझे ऐसा लगता है कि मैं बयालीस तिरालीस की एज के बाद यहाँ तक पहुंच गया, तो आप लोग तो सब यंग हैं, पहुंच ही सकते हैं।